राम राम जी आप सबको, आपका अपने चैनल पर स्वागत है। आज मैं आपको ये दो रंग का डिज़ाइन बना के दिखाऊंगी। आप इसको छोटे बच्चे के cardigan में डाल सकते हो। एक डिज़ाइन ये दो फंदे का है और आठ सिलाई का है। बॉर्डर बना के जो पहली सिलाई में शुरू करेंगे तो पहली से ही बना के दिखा रही हूँ मैं आपको। अब पिंक धागा लगाएंगे हम। इसमें एक रंग के धागे की चार सिलाई उतरेंगी, एक धागा चलेगा। पहले हम एक फंदा पिंक बना लिया ये, फिर एक फंदा बगैर बने उतार लिया, इसे स्लिप कर लिया, एक पिंक बना लिया, एक ये ग्रे वाला स्लिप कर लिया। अब यही दो धागे पूरी सिलाई में बनाएंगे। एक फंदा पिंक बना लिया, एक फंदा हमने स्लिप कर लिया, फिर एक फंदा पिंक बना लिया, एक स्लिप कर लिया, एक फंदा पिंक बना लिया, एक स्लिप कर लिया। ये डिज़ाइन बनाने के लिए ऊन पतली रखेंगे और सिलाई हमें मोटी लगाएंगे। दो रंग का कोई भी डिज़ाइन है, पतली ऊन लगाएंगे और सिलाई मोटी, और थोड़ा हा ढीला ढीला बना लेना। अगर खींच के बनाएंगे तो फिर ज़्यादा टाइट हा बनेगा। हाथ थोड़ा अपना ढीला रखना। फिर कोने वाला ऐसे सीधा बना दिया। अब ये पहली सिलाई है, अब आगे दूसरी सिलाई, उल्टी सिलाई। उल्टी सिलाई भी सीधे फंदे बनाएंगे पूरी कोटी में, और सीधी सिलाई में भी सीधे फंदे बनाएंगे। अब ये साइड हमारी उल्टी है देखो, और फंदे हम सीधे बनाएंगे दूसरी सिलाई में। फिर अपनी तरफ धागा करके जो फंदे हमने बनाए थे उनको सीधा बना लेंगे, और जो फंदे हमने स्लिप किए थे उल्टी सिलाई में भी अब उनको स्लिप कर देंगे। अब यही दो फंदे बनाएंगे। पीछे धागा करके एक फंदा सीधा बना लिया, अपनी तरफ धागा करके एक फंदा स्लिप कर लिया, फिर पीछे धागा करके एक फंदा सीधा बना लिया, फिर एक स्लिप कर लिया। जो पिंक फंदे हैं उनको बना लेंगे, जो ग्रे फंदे हैं स्लिप किए हुए उनको स्लिप कर लेंगे। अब ये दूसरी सिलाई है, उल्टी सिलाई है, ये सिलाई भी हमें इस तरह उतारेंगे पूरी सिलाई। एक पिंक बना दिया, एक ग्रे स्लिप कर लिया, फिर एक पिंक बना दिया, फिर एक ग्रे स्लिप कर लिया। ये देखो ऊन पतली है और सिलाई मैं नौ नंबर की लगा रही हूँ।
दो सिलाई होगी। अब आ गई तीसरी सिलाई, सीधी सिलाई। अब तीसरी सिलाई भी हम पिंक धागे से ही बनाएंगे। पहली भी पिंक से बनाई थी, दूसरी उल्टी भी पिंक से, अब तीसरी सिलाई भी पिंक धागे से बनाएंगे। अब की बार जो फंदे बना रखे हैं उनको स्लिप कर लेंगे और जो स्लिप किए थे सीधी में भी और उल्टी में भी, पहली सिलाई और दूसरी सिलाई में ये ग्रे रंग का स्लिप किया था, अब ये फंदा हम सीधा बना लेंगे और ये दूसरा फंदा है जो, जो बना रखा है उसको स्लिप कर लेंगे। अब ये इसी तरह करेंगे। ये सीधी साइड हमारी। अब सीधी साइड में भी हमें तीसरी सिलाई है, सीधी सिलाई है, सारे फंदे सीधे बनाएंगे। उल्टी साइड तो हमने धागा अपनी तरफ करके बना रहे थे, पलट रहे थे तब। अब सीधी में इसी तरह बना लेंगे। ऐसे स्लिप कर लिया, एक फंदा बना लिया, एक स्लिप कर लिया, फिर एक बना लिया, फिर एक स्लिप कर लिया, एक बना लिया। अब पूरी सिलाई इस तरह बनाएंगे। अब की बार हम हैं ग्रे फंदे को बना रहे हैं। ये बड़ा फंदा ऐसे स्लिप कर दिया। अब आ गई दूसरी सिलाई, चौथी सिलाई, सॉरी ये तीसरी थी, चौथी सिलाई उल्टी सिलाई, पीछे धागा करके जो फंदे बनाए थे उन्हीं को बनाएंगे अब भी हम। फिर अपनी तरफ धागा करके ये फंदा हमने तीसरी सिलाई में स्लिप किया था, अब चौथी में भी इसको स्लिप कर लेंगे। फिर पीछे धागा करके एक फंदा बना लिया, एक स्लिप कर लिया, फिर एक बना लिया। सिलाई तो ये दूसरी सिलाई की तरह है, बस थोड़ा फंदा बदल दिया हमने। एक सीधा बना दिया, एक स्लिप कर लिया, फिर एक फंदा सीधा बना दिया, फिर एक फंदा स्लिप कर लिया, फिर एक सीधा बना दिया, एक स्लिप कर लिया। अब ये चार सिलाई होगी। अब आ गई पांचवी सिलाई। अब बनाएंगे हम जो ये चार सिलाई हैं इसी तरह, बस धागा बदल लेंगे। अब आ गई पांचवी सिलाई, तो पांचवी सिलाई में हम किस तरह बनाएंगे, एक फंदा ये गरे बना लिया, फिर ये फंदा हमने स्लिप कर लिया। अब ये फंदा देखो, ये स्लिप किया था हमने चौथी सिलाई, तीसरी सिलाई में। अब इस फंदे को बनाएंगे, एक बना लिया। अब यही दो फंदे बनाएँगे बार बार। ये स्लिप कर लिया। अब ये फंदा स्लिप किया था हमने चौथी सिलाई में भी, तीसरी सिलाई में, अब इसको बना रहे हैं हम। एक बना लिया, ये फंदा स्लिप कर लिया, फिर एक बना लिया, एक फंदा स्लिप कर लिया, फिर एक फंदा बना लिया, एक फंदा स्लिप कर लिया, एक बना लिया, एक स्लिप कर लिया, एक बना लिया, एक स्लिप कर लिया। अब ये पांचवी सिलाई को पूरी को इस तरह उतार लेंगे। अब हमारा धागा इस तरह है तो थोड़ा इस, इस तरह कर करके बनाना, खिंचा हुआ नहीं बनेगा, बिल्कुल ढीला ढीला बनेगा, सही लगेगा डिजाइन। फिर ये ऐसे करके यूँ थोड़ा ढीला हाथ रखना, ऐसे कर लेंगे यूँ। फिर कोने वाला बना लिया। अब आ गई छठी सिलाई, उल्टी सिलाई। अब छठी सिलाई में भी हमें जो फंदे हमने बना रखे हैं उनको बना लेंगे, जो स्लिप कर रखे हैं उनको स्लिप कर देंगे। अब यही दो फंदे बनाएँगे। अब ये बना लिया, ये स्लिप कर लिया। जो सीधी में बनाएँगे उल्टी में भी हमने वही फंदा बनाना है। सिलाई सारी सीधी उतार रहे हैं, उल्टी साइड से भी और सीधी साइड से भी। चार सिलाई पिंक धागे की उतार दी। अब ये पांचवीं और छठी गरे रंग की उतारी है। आगे फिर सातवीं और आठवीं भी गरे रंग की उतारेंगे। अब ये छह सिलाई होगी। अब आगे सातवीं सिलाई सीधी सिलाई। अब सातवीं सिलाई में हमें अब ये फंदा हमने बना दिया था पांचवीं में और छठी में, इसको स्लिप करेंगे। अब ये फंदा बनाएँगे सातवीं सिलाई में, ये स्लिप कर लिया, फिर ये फंदा बना लिया, गरे वाला स्लिप कर लिया, पिंक वाला बना लिया, फिर गरे वाला स्लिप कर लिया, पिंक वाला बना लिया। पांचवीं सिलाई में हमने ये फंदा बनाया था, ये स्लिप किया था। अब की बार ये बनाएँगे, ये स्लिप करेंगे, ये स्लिप कर लिया, पिंक वाला बना लिया। अब ये सातवीं सिलाई भी पूरी सिलाई इस तरह उतार लेंगे। बस ये ध्यान, आसान है बिल्कुल डिजाइन ये, ये ध्यान रखना कौन सा फंदा पिछली बार बनाया था, अब की बार कौन सा बनाएँगे।
कोने वाला ऐसे स्लिप कर लिया। अब आ गई आठवीं सिलाई, उल्टी सिलाई। अब आठवीं सिलाई में भी जो फंदा हमने स्लिप किया था सातवीं में, उसी को स्लिप करेंगे और जो बना रखा उसी को स्लिप बनाएँगे। अब यही दो फंदे बनाएँगे। फिर अपनी तरफ़ धागा करके ये फंदा हमने स्लिप किया था, ये स्लिप कर लिया सातवीं में, और ये फंदा बना था सातवीं सिलाई में, इसी को बना दिया। एक बना देंगे, एक स्लिप कर देंगे, एक बना देंगे। आप इसको जैसे मल्टी कलर में बनाओ, बची हुई ऊन है तो उससे भी अच्छा लगेगा। ये थोड़ी थोड़ी ऊन बची हुई है, जैसे ग्रे रंग का धागा बार बार लगा लेंगे, आगे एक बार पिंक लगा लिया, आगे फिर और कोई दूसरा लगा लेंगे, इस तरह लगा के अच्छा लगेगा वो भी। अब देखो ये आठ सिलाई हमारी पूरी होगी और एक डिज़ाइन भी पूरा हो गया। अब फिर हम पहली सिलाई से फिर शुरू करेंगे, यही आठ सिलाई बार बार बनाएँगे तो ऐसा डिज़ाइन बनेगा। हाँ जी, मेरा डिज़ाइन पसंद आए और बताने का तरीका पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना।